नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर वन रिजल्ट की सीरीज चल रही है, तो उसके अंदर आज Kapston Service Limited और क्वार्टर वन का रिजल्ट आज ही आया है। Kapston Service Limited के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए बात कर रहे हैं हम कैप्स्टन की, तो Kapston Service Limited कंपनी के नाम से समझ आया, कंपनी सेगमेंट के कंपनी सर्विस प्रोवाइड करती है, man man power service service provide करती है। देख सकते हैं इंजीनियर, इस तरह के इनका सेगमेंट देख सकते हैं। इनका सेगमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर में है, रिटेल, कमर्शियल, हेल्थ, फार्मास्यूटिकल, ठीक है, manufacturing, IT, IT and ITs, banks, hospitality. Basically इनका man power man power solution provide करती है कंपनी और हैदराबाद बेस्ड कंपनी है, तो only NSE based register company है, तो ज़्यादा आपको समझाने की जरूरत तो है नहीं। तो चलिए समझते हैं क्वार्टर वन का रिजल्ट कैसा है, फिर आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है उसके बारे में बात करते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए आज के दिन इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट आया है तो 10 अगस्त 2022। तो रिजल्ट जो निकल के आया था वो रिजल्ट इनका निकल के आया था एक बजे तक पूरी अपडेट आ चुकी थी, बट दो बजे तक पूरी अपडेट देखने को मिली है। और रिजल्ट के अंदर किसी भी तरह की कोई डिविडेंड डील देखने को तो नहीं मिल रही है। तो जो इनका क्या बोलते हैं, इनकी जो अर्निंग्स है वो लैक्स के अंदर है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं कैसा रहा इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट। तो मैंने स्कैनर का ओपन करके Kapston Service Limited NSE only NSE based registered company है। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप है एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए का, stock पी चला इसका अड़तालीस पॉइंट फाइव का, stock आर ओ सी चला सिक्स पॉइंट फोर्टी फाइव परसेंट का, बुक वैल्यू इसकी बावन पे आठ पैसे गए, रिटर्न ऑफ इक्विटी four point seven three का, डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया जीरो पॉइंट सिक्सटी सेवन परसेंट के हिसाब से और फेस वैल्यू इसकी दस रुपये की है। अब देखिए कंपनी की जो मेंटेन करके सेल ग्रोथ इसने दस साल के अंदर अभी तक twenty seven point twenty seven point three percent के हिसाब से अभी तक इसने मेंटेन रखी हुई है। अब हम बात करें इसके जून क्वार्टर की, क्वार्टर वन की, तो देखिए जून 2022, तो इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई है नब्बे करोड़ रुपए की, ऑपरेशन प्रॉफिट निकल के आया थ्री पॉइंट उन्नीस करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट निकल के आया वन पॉइंट ट्वेंटी एट का, अर्निंग पर शेयर निकल के आया वन पॉइंट छब्बीस का। अब लास्ट क्वार्टर से कंपेरिजन कंपेरिजन करते हैं मार्च 2022, तो लास्ट लास्ट क्वार्टर सेल थी बयासी पॉइंट बहत्तर, वो बढ़ के हुई है नब्बे पॉइंट बासठ हो चुकी है। ऑपरेशन प्रॉफिट थ्री पॉइंट नाइन्टी five से घट के सीधा थ्री पॉइंट उन्नीस हो चुका है। नेट प्रॉफिट जीरो पॉइंट सड़सठ से बढ़ के एक पॉइंट अट्ठाईस हो चुका है। अर्निंग पर शेयर भी जीरो पॉइंट छियासठ से बढ़ के वन पॉइंट ट्वेंटी सिक्स हुआ है। तो आप देखिए इस क्वार्टर में क्या हुआ है, सेल में इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, बट ऑपरेशन प्रॉफिट में थोड़ा बहुत डाउनफॉल देखने को मिला दो तीन परसेंट का। नेट प्रॉफिट के अंदर हमें अच्छा खासा जंप देखने को मिला, वैसे ही अर्निंग पर शेयर के अंदर भी हमारे को अच्छा खासा जंप देखने को मिला है। अब लास्ट ईयर से कंपेयर करते हैं जून दो हज़ार इक्कीस, तो लास्ट ईयर सेल थी चौवन पॉइंट चौंसठ, वो बढ़ के हुई नब्बे, अच्छा खासा फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, फोर्टी परसेंट का जंप देखने को मिल रहा है ईयर ईयर वाइज सेल के अंदर। ऑपरेशन प्रॉफिट थ्री पॉइंट नौ से बढ़ के सीधा थ्री पॉइंट उन्नीस हो चुका है। नेट प्रॉफिट ज़ीरो पॉइंट टेन से बढ़ के सीधा वन पॉइंट ट्वेंटी एट हुआ है, तो यानी दस लाख से बढ़ के सीधा एक पॉइंट अट्ठाईस करोड़ हो चुका है। और अर्निंग पर शेयर भी जीरो पॉइंट टेन से बढ़ के वन पॉइंट ट्वेंटी सिक्स हुआ। तो देखिए अच्छी खासी बड़ा देखने को मिली हमारे को ईयर वाई और सेल में तो बड़ा देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर वाई और ईयर वाई। देखिए रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, नो डाउट रिजल्ट खराब, रिजल्ट अच्छा ये ओवरव्यू है क्योंकि डीप एनालाइज हम लोग पहले ही कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग को ओवरव्यू देते हैं कि आपको बस समझ आ जाए कि ईयरली और क्वार्टरली रिजल्ट कैसे अपडेट हो रहा है और रिजल्ट आने के बाद कैसा शेयर ट्रेड करता है। और बेसिकली हमारा जो मेरा मेन पर्पस है, अगर आप मेरे चैनल के साथ जुड़े हैं, ठीक है, आपका जो भी किसी भी तरह से कोई कैपिटल लॉस ना हो और डे बाय डे आपकी कैपिटल ग्रो करे, बाजार में आए, किसी भी तरह से आप लॉस ना करें। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न कोई अपडेट नहीं देखने को मिल रही है। तो देखिए रिजल्ट आने के बाद आज शेयर के अंदर क्या मूवमेंट था वो समझते हैं। तो रिजल्ट आने के बाद ये जीरो पॉइंट सत्तर परसेंट की गिरावट ला के बंद हुआ। ओपन होता है एक सौ चौवन रुपये पे, हाई मारा इसने एक सौ चौवन रुपये सत्तर पैसे का, लो मारा इसने सैंतालीस रुपये सत्तर पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका एक सौ नब्बे रुपये, फिफ्टी टू लो इसका सेवेंटी नाइन पॉइंट फोर्टी फाइव का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने one point eighty five percent return दिया नेगेटिव में। वन मंथ के अंदर इसने अभी तक two point two point sixty five percent return दिया है नेगेटिव में। वन मंथ के अंदर ये साढ़े चौबीस परसेंट चल चुका है। ईयर टू डेट के अंदर अभी तक इसने हमारे को अच्छे खासे रिटर्न दे चुका है, यानी छः महीने में आप देखेंगे आपको अभी तक इसने साढ़े चौबीस परसेंट रिटर्न रिटर्न दे चुका है। ईयर टू डेट के अंदर भी साढ़े बारह परसेंट ये चल चुका है, यानी तेजी का दमखम इसमें अच्छा खासा देखने को मिला हमारे को एक ईयर टू डेट के अंदर। छः महीने में अच्छी खासी तेजी इसने दिखाई है KapstonServices Ltd ने। अब देखिए मैं डेली चार्ट ओपन किया, डेली चार्ट पे एक अच्छा खासा मोमेंटम फंसा हुआ है, यानी कि शेयर जाता है एक सौ सैंतीस के आसपास जाता है, फिर वहाँ से रिबाउंड होता है, यानी कि एक सौ तिरालीस के आसपास बाबा शेयर गया, वहाँ से रिबाउंड होकर देख सकते हैं इस एरिया के अंदर काफ़ी टाइम से फंसा हुआ है। और आज भी रिजल्ट आने के बाद इसने गैप अप ओपनिंग तो करी, बट वहाँ से वहाँ से कल की जो इसने हैमर कैंडल बनी थी बेरिस के अंदर, उसका डाउनफॉल दिखाया इसने। अब इसके अंदर होगा क्या आपको देखिए, अब आपको इसके अंदर करना क्या है, अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, अगर ज़्यादा ज़्यादा गिरेगा तो एक सौ पैंतालीस से नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि एक सौ पैंतालीस पे अच्छी खासी सपोर्ट लगी हुई है और रिजल्ट का इंपैक्ट आपको एक दो दिन में देखने को मिलेगा, जैसे इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगी पूरी, क्योंकि रिजल्ट अच्छा है, रिजल्ट खराब नहीं है। और रिजल्ट का ओवरव्यू जब होगा धीरे धीरे तो वैसे ही मार्केट के अंदर इसके अंदर तेजी देखने को मिलेगी। अब आपको करना है या इसके एक सौ पैंतालीस के स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं और जल्दी ही आपको डेढ़ सौ के ऊपर एक सौ पहले इसमें टारगेट एक सौ पचास का, दूसरा टारगेट में एक सौ पचपन का रहने वाला है। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.